हेलो एवरीवन, डिनर के लिए रेसिपी ढूंढ रहे हैं तो जी बिल्कुल आपने सही वीडियो पे क्लिक किया है। आज हम वीकेंड स्पेशल एक डिनर रेसिपी लेकर आए हैं chickenpulao नॉनवेज लवर्स के लिए। तो चलिए फटाफट हम रेसिपी पे आते हैं। ये हमने 300 ग्राम चिकन धो कर ले लिया है और एक कुकर गैस पर रख कर गैस ऑन कर दी है और इसमें दो से ढाई गिलास हम पानी ऐड करेंगे और हाफ स्पून हम सॉल्ट ऐड करेंगे इसमें, और ज़्यादा कुछ हमें इसमें मसाले नहीं डालने हैं। अब हम क्या करेंगे, इसका लिड लगा देंगे और बस लिड लगाकर एक विसल आने देंगे। और एक विसल आने के बाद हम गैस को ऑफ कर देंगे और स्टीम अपने आप रिलीज़ होने देंगे। और जब तक स्टीम रिलीज़ हो तब तक आप बाकी तैयारी कर सकते हैं। तो 10 मिनट हो गए हैं, स्टीम रिलीज़ हो गई है। तो अब हम कुकर को खोलकर चेक कर लेते हैं। तो जी आ, सबसे पहले हम पीसेस को अलग कर लेते हैं एक बर्तन में और चेक कर लेते हैं पीसेस हमारे टेंडर हो गए हैं। और सारे पीसेस इसी तरह आप एक बर्तन में अलग से निकाल लें। तो ये सारे पीसेस हमने अलग कर लिए हैं और जो ये स्टॉक बचा है, चिकन सूप बचा है, इसको फेंकिएगा मत। इसका इस्तेमाल अब बाद में हम राइस बनाते वक्त करेंगे। और अब हम एक पैन को में थोड़ा ऑयल डालेंगे और बिल्कुल लेस ऑयल डालना है हमें, और गैस ऑन कर दीजिए। और जो हमने ये चिकन निकाला है बॉईल करके, आ, ये फीका फीका ना लगे इसलिए हम इसमें थोड़े से मसाले डालकर मैरिनेट करेंगे। तो नमक तो हमने पहले डाल ही दिया था। अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा नमक और डालेंगे इसमें। थोड़ी हमने हाफ स्पून black pepper लिया है और साथ ही में हम half spoon red chilli powder भी लेंगे, वरना आपकी बिरयानी फीकी फीकी लगेगी। और वन स्पून हम या फिर वन लेमन जूस हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से टॉस कर लेंगे।
और अब हम क्या करेंगे, जो हमने पैन में ऑयल लिया है उसमें हम इसको शैलो फ्राई करेंगे। और फ्राई करने से आपके chickenbiryani का टेस्ट बहुत एनहेंस हो जाएगा। और इसको हल्का सा आप भून लें। और जनरली सब क्या करते हैं, बिरयानी बनाते वक्त खड़े मसालों की पोटली बनाते हैं और उसमें छोड़ देते हैं बॉईल करते समय। पर मैं यहाँ पर आपको बिल्कुल डिफरेंट मेथड से बताने जा रही हूँ। और बस ये फ्राई हो जाए उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट स्टेप बताती हूँ कि मैंने किस तरीके से बिरयानी को बनाया है और बिल्कुल भी वेस्टेज नहीं है। तो ये देखिए, पीस को इस तरह से आप पलटते हैं, एक साइड से हो जाए तो। जी, अब गैस ऑफ कर दीजिए और इस चिकन को साइड में रख दीजिए। और अब एक दूसरी कढ़ाई ले लें और ये हमने सवा गिलास basmati चावल लिए हैं, उनको धोकर ले लिया है। जनरली मार्केट में जो बिरयानी मिलती है या फिर शादियों में बनाई जाती है उसमें सेला राइस इस्तेमाल किया जाता है और मैंने basmati राइस इस्तेमाल किया है। अब हम क्या करेंगे, एक इंच हमने ginger का टुकड़ा लिया, फाइव टू सिक्स क्लोव्स हमने गार्लिक के लिए हैं और थोड़े से सौंफ लिए हैं। और इसको हम एक ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डालकर ग्राइंड कर लेंगे। तो इसका लिड लगा दीजिए और एक बार इसको चर्न कर लीजिए। तो बस इतना सा ही पानी डालना है हमें। देखिए ये ग्राइंड कर लिया है और मसाला हमारा लेस था तो ये साइडों में चिपक गया है। और अब इसको हम निकाल कर एक साइड में रख देते हैं। और अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में हमने देसी घी का इस्तेमाल किया है बिरयानी में। आप चाहें तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट ये देसी घी में आ, मसालों का फ्लेवर उभर कर आएगा, बहुत फ्लेवरफुल बनेगी आपकी बिरयानी। तो जी हमारा घी गरम होने आया। अब उसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। हमने दो तेज पत्ते लिए हैं, शाह ज़ीरा, रेगुलर ज़ीरा और थोड़े से सौंफ हमने इस वक्त पे भी डाले हैं। और हमने एक बड़ी इलायची ली है।
और कुछ काली मिर्च ली है हमने। और एक ये हमने javitri का फूल लिया है, इसे भी इसी तरीके से साबुत ही डाल देंगे। तो ये सारे खड़े मसाले डालकर आप एक बार एक सेकंड के लिए इनको भून लें। और थोड़ा सा हमने क्रश्ड गार्लिक भी लिया है और इसका भी अलग सा फ्लेवर आएगा। और थोड़ा सा हमने ग्रेटेड ginger भी लिया है और इनको डालने के बाद भी आप इनको अच्छे से भून लें। देखिए गोल्डन होने आया, मसाला हमारा गोल्डन हो गया है। अब देखें हम क्या करेंगे, बहुत अरोमा आ रहा है मसालों का। हमने ये दो से तीन green chilli लेकर इनको बीच में से स्लिट कर लिया है, इनको भी हम इस वक्त पर डाल देंगे और एक बार इनको भी टॉस कर दें। और हमने दो बड़े लंबे कटे अनियन लेकर इनको भी गोल्डन होने तक भुनना है। और साथ ही में हमने हाफ स्पून सॉल्ट लिया है और सॉल्ट हमने बॉईल करते समय भी डाला था और मैरिनेशन में भी डाला था, तो आप अपने टेस्ट के अनुसार इसको बैलेंस करते हुए ही डालें। तो मसा अनियन को फ्राई कर लें। यहाँ पर मैं आपको एक टिप दे देती हूँ, ये मैंने हाफ स्पून शुगर लिया है। शुगर को एक साइड में डाल दें और जब वो कैरेमलाइज्ड होने लगेगी तो ये बिरयानी को एक कलर देगी और बहुत अच्छा कलर आएगा और अनियन भी जल्दी से भुन जाएंगे। तो देखिए ये अनियन हमारे गोल्डन होने आए और अब हम राइस को भी ऐड कर देंगे। और राइस डालने के बाद भी हम इसको मसालों के साथ दो से तीन मिनट तक भूनेंगे। बहुत अच्छा अरोमा आ रहा है, बस मैं फिर सिर्फ खुशबू ले सकती हूँ क्योंकि मैं नॉनवेज खाती नहीं हूँ। तो मैं बिल्कुल सिंपल मेथड आपको बता रही हूँ। और हमने सारे मसाले डायरेक्ट ही डाले हैं, कोई हमने पोटली नहीं बनाई है। काली मिर्च, किचन किंग, ये kitchen king masala डाल रहे हैं हम।
और साथ ही में हमने हाफ स्पून काली मिर्च भी डाला है। और बिल्कुल जनरली ये सिर्फ सॉल्ट वाला बनता है ये chickenpulao. मैंने थोड़ी सी red chilli powder का भी इस्तेमाल किया है। देखिए अरोमा आने लगा है, बहुत खुशबू आ रही है। और अभी तक हमने चिकन का कुछ भी नहीं डाला है। नॉर्मल पुलाव भी आप ऐसे बना सकते हैं अगर आप नॉनवेज नहीं खाते। और देखिए यह ये वाला गिलास हमने सवा glass rice का लिया था, इसका डबल हम पानी डालेंगे ढाई गिलास। हम क्या करेंगे, जो हमने ये स्टॉक था ना चिकन वाला, पहले हम ये डालेंगे, अगर कम पड़ेगा तो हम दूसरा पानी लेंगे। तो जी ये दो गिलास एंड हाफ, ये ढाई गिलास इनफ यही पानी है और इसी में ये राइस बनेंगे। पूरा चिकन का टेस्ट इसमें आ जाएगा। और ये ध्यान रखना है कि आपको स्टॉक को फेंकना नहीं है। और एक बॉयल आ गया है और आप लिड लगा दें। और ये जो हमने मसाला भून के रखा था ना, ginger garlic n saunf का, इस वक्त पर हम इसे ऐड कर देंगे। और देखिए हमने कोई पोटली नहीं बनी बनाई है, हमने डायरेक्ट ही मसाले डाले हैं। और एक बार इसको अच्छे से स्टर कर दें ताकि सारे मसाले आपस में मिल जाएं। और इसको लिड लगा दें और एक बॉयल आने पर हम गैस लो फ्लेम पे कर देंगे। और लो फ्लेम पे करीब 10 मिनट के लिए हम पकाएंगे इसे। और ये 10 मिनट हो गए हैं, चलिए खोल के देख लेते हैं हम। और ये देखिए ऊपर बिल्कुल राइस में छेद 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 नज़र आने लगे हैं, तो अभी हल्की सी कसर है चावलों में। तो हम क्या करेंगे, इसको हम अब दम पे पकाएंगे। इसके नीचे हम नॉर्मल आयरन का तवा रख देंगे और फिर से इसका लिड लगा देंगे और करीब पाँच मिनट भी इस पे भी पकने देंगे। चलिए खोल के देख लेते हैं एक बार फिर से। देखिए खुशबू तो बहुत आ रही है। और ये हमारे देखो बिल्कुल बिखरे बिखरे से राइस बने हैं, बहुत यम दिख रहे हैं।
तो अब इस वक्त पे जो हमने मैरिनेशन किया था चिकन का और उसी का ये पानी बचा है, हमने देगी मिर्च का इस्तेमाल कर किया था, ये भी ऐड कर देंगे। ये भी एक बहुत अच्छा कलर देगी बिरयानी को। हम थोड़ा सा chopped green coriander you put कर देंगे और ये जो चिकन हमने फ्राई करके रखा था ये भी इस वक्त पर हम इसमें ऐड कर देंगे और एक बार अच्छे से टॉस कर दें। इनफैक्ट पीसेस को आप राइस के नीचे दबा दें ताकि इनका पूरा जो टेस्ट है वो बिल्कुल मिल जाए राइस में। तो अच्छे से हमने इसको मिक्स कर दिया है। बहुत खिले खिले बने हैं ये। तो एक बार फिर से हम लिड लगा देंगे ताकि ये आपस में सारे मसाले बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएं। तो करीब दो से तीन मिनट हम वेट करेंगे। और अब आप सोच रहे होंगे हम इसको खाएंगे किसके साथ। तो जब तक ये हमारी बिरयानी तैयार होती है हम हरी चटनी बनाएंगे। हरी चटनी का मैं छोटा सा क्लिप दे रही हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको फुल रेसिपी का लिंक दे दूँगी, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिएगा। तो ये जी हमने देखिए नॉर्मली जैसे बनती है green chilli, अनियन, थोड़ा सा ginger और हमने लिया है हाफ स्पून सॉल्ट और थोड़ा सा चॉप्ड एंड वॉश्ड धनिया ऐड करेंगे और वन लेमन का जूस डाला है। तो एक बार हम चर्न करेंगे तो हो गई हमारी चटनी तैयार, है ना। आप चाहें तो साइड में कोई डिप भी बना सकते हैं। तो चटनी हर किसी को आती होती है, बिल्कुल सिंपल होती है, तो मैंने इसके साथ चटनी का कॉम्बिनेशन रखा है और बिना तामझाम के हमारी बिरयानी बनकर रेडी हो गई है। देखिए कितने खिले खिले राइस बने हैं और कलर भी बहुत अच्छा आया है। चलिए प्लेट आउट करते हैं। तो सर्व करके आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, है ना कितनी टेम्पटिंग, डिलीशियस। और ये तो आप बनाएंगे तभी पता चलेगा आपको आ, कि खाने में भी उतनी ही अच्छी है जितने की देखने में। तो जी बनाएं, खाएं, खिलाएं और अपना फीडबैक हमें कमेंट्स में देना ना भूलें। तो इसको गार्निश कर दीजिए अनियन के अच्छे से।
और थोड़ा सा इस तरीके से ये कांदा लहसुन मसाला मेरे पास है, इसको भी स्प्रिंकल कर सकते हैं। तो ये भी बहुत अच्छा टेस्ट देगा। और साइड में चटनी तो है ही। चलिए, आप कब ट्राई कर रहे हैं?